जय हिंद साथियों, तो इंडियन एयरफोर्स गैर लड़ाकू भर्ती अर्थात नॉन कॉम्बैटेंट के एडमिट कार्ड रिलीज हो चुके हैं। फाइनल सभी कैंडिडेट के एडमिट कार्ड आने शुरू हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने भी आवेदन किया था तो शायद आपका भी एडमिट कार्ड आ चुका होगा। अगर नहीं आया है तो थोड़ा सा वेट कीजिए, आपका भी एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं और फ्रेंड्स ये वैकेंसी कहीं ना कहीं इंडियन नेवी एमआर से तो बेहतर ही है। मैंने आप लोगों को रिकमेंड किया था कि इसमें आप आवेदन जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसमें इंडियन नेवी एमआर के बराबर ही पेमेंट मिलेगा और सभी कैंडिडेट के एडमिट कार्ड आ रहे हैं, जिनके 60% है, 62% है, कितने भी परसेंटेज है, परसेंटेज मायने नहीं है। अगर आपने आवेदन किया है तो आपका एडमिट कार्ड जरूर आएगा और इसमें कोई भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत नहीं थी। तो बहुत सारे लोगों ने अप्लाई भी किया था, लगभग 1 लाख से ज़्यादा कैंडिडेट ने अप्लाई भी किया था। जिन्होंने हमारे चैनल को फॉलो किया था उसने भी ज़रूर इसमें अप्लाई किया होगा। तो यहाँ पर देखिए एडमिट कार्ड आ चुके हैं। यहाँ पर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जिनका एडमिट कार्ड आ चुका है उन्हें एग्जाम सेंटर में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होंगे और हम बात करेंगे कि कितने परसेंटेज पर एडमिट कार्ड रिलीज किए जा रहे हैं। बहुत सारे लोगों का यह भी डाउट है कि हमारा अभी तक नहीं आया है तो कितने परसेंटेज पर आ जाएगा। उसके बाद हम बात करेंगे कि वहाँ पर क्या-क्या होगा, फिजिकल प्रोसेस में क्या-क्या होगा। अगर आप वहां पर जाते हैं तो वहां पर रिटन एग्जाम होगा या फिर फिजिकल होगा या फिर मेडिकल, तीनों साथ में ही होगा। तो संपूर्ण जानकारी आज के इस वीडियो में देने वाले हैं। उससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा। सभी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिल जाती है, क्योंकि जिन्होंने हमारे चैनल को रेगुलर फॉलो किया है उन्होंने इसमें ज़रूर आवेदन किया होगा, तो उनको बेहतर बेनिफिट होने वाला है। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले कि एडमिट कार्ड कितने परसेंटेज पर आ रहे हैं। तो देखिए एडमिट कार्ड की बात करें तो एडमिट कार्ड सभी के आ रहे हैं, जिसने भी इसमें आवेदन किया था सभी के एडमिट कार्ड आ रहे हैं। अगर आपका फॉर्म वहां पर पहुंच गया होगा तो आपका एडमिट कार्ड जरूर आएगा। इसमें परसेंटेज मायने नहीं रखता आपके कितने भी परसेंटेज हैं, क्योंकि टेंथ लेवल की वैकेंसी थी तो टेंथ पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते थे। तो आपके टेंथ में जितने भी परसेंटेज है तो सभी के एडमिट कार्ड आएंगे। उसके बाद हम बात करते हैं कि आपको एग्जाम देने कहाँ जाना पड़ेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, एग्जाम सेंटर का वेन्यू आपके एडमिट कार्ड में ही देखने को मिल जाएगा। जब आपका एडमिट कार्ड वहां से सेंड किया जाएगा तो वहां पर आपको लिखा होगा कि आपको किस सेंटर पे जाना है, कहां पर जाना है और कितने टाइम जाना है। वहां पर रिपोर्टिंग टाइम भी दिया रहेगा, तो सब कुछ आपके एडमिट कार्ड में मिल जाएगा। तो उसे आप रीड कर लीजिएगा, उसी के अकॉर्डिंग आपको जाना है। जिस भी डेट को दिया होगा उसी डेट को आप जाइएगा। उसके बाद हम बात करते हैं कि सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कि वहाँ पर क्या-क्या होगा, जब आप वहाँ पर जाएंगे तो आपसे क्या-क्या कराया जाएगा। तो देखिए इसका सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो जब आप एग्जाम सेंटर में जाएंगे तो सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद आपका प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा।
देन आपका नॉर्मल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे। तो ये चार स्टेप होगा वहाँ पर। सबसे पहले हम बात करते हैं रिटर्न टेस्ट के बारे में। जब आप वहाँ पर जाएंगे तो आपसे रिटर्न एग्जाम में क्या कराया जाएगा, उसके बाद हम डॉक्यूमेंट के बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले रिटर्न एग्जाम आपका होगा जिसमें 20 क्वेश्चन आएंगे। जनरल इंग्लिश के 10 क्वेश्चन होंगे, जनरल नॉलेज के 10 क्वेश्चन होंगे। मिनिमम 20 क्वेश्चन आएंगे, 20 मार्क के होंगे और इसमें आपको 50% लाना कंपलसरी होगा, अर्थात आपका यहाँ पर 10 मार्क आने चाहिए 20 में से। नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं, आप बड़ी आसानी से कर जाएंगे। जनरल क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ज़्यादातर इसमें जो जनरल नॉलेज के क्वेश्चन होते हैं बहुत ही बेसिक होते हैं, तो वो आप आसानी से कर जाएंगे। और इंग्लिश के भी बेसिक ही क्वेश्चन आते हैं। जब आपका रिटर्न एग्जाम होगा देन आपका प्रोफिशिएंसी टेस्ट कराया जाएगा। अब देखिए प्रोफिशिएंसी टेस्ट आपका 30 मार्क का होगा। इसमें आपसे कुछ बेसिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हो सकता है कि आपका वहां पर कुछ टेस्ट भी कराया जाए जिस भी स्ट्रीम में आपने अप्लाई किया था। जैसे अगर आपने मेस वाटर में अप्लाई किया था तो उससे से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कुछ प्रैक्टिकल भी कराए जाएंगे, तो वो आप आसानी से क्लियर कर जाएंगे। आपने जिस भी पोस्ट में अप्लाई किया होगा तो थोड़ा बहुत बेसिक ज्ञान तो सभी का होता है, तो आप जो भी बेसिक नॉलेज होता है उसे मिस ना कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर बहुत ही छोटी छोटी चीज़ें पूछे जाएंगे। देन उसके बाद आपका होगा फिजिकल। अब देखिए फ्रेंड्स, फिजिकल में आपसे रनिंग कराया जाएगा, 1600 मीटर की रनिंग करनी होगी, आपको साढ़े छः मिनट का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद आपसे 10 पुशअप्स कराए जाएंगे, उसके बाद 10 सिटअप्स कराए जाएंगे और 20 स्क्वाट्स कराए जाएंगे। तो ये इसका फिजिकल का क्राइटेरिया रहा। तो फ्रेंड डॉक्यूमेंट की बात करें तो सबसे पहले आपको आपका एडमिट कार्ड लेके जाना होगा। जो एडमिट कार्ड आपको सेंड किया गया है वही लेके जाना होगा। अब देखिए बहुत सारे लोगों का डाउट है कि एडमिट कार्ड किस तरीके से आ रहा है, तो एडमिट कार्ड यहाँ पर बाई पोस्ट ही आ रहा है, तो बहुत सारे लोग इसमें भी कंफ्यूज है। तो बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर एडमिट कार्ड भेजा जा रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स आपके एडमिट कार्ड के बाद आपको फोटोग्राफ लेके जाने होंगे, तो आप कम से कम 5 से 6 फोटो लेके जाइएगा और बेहतर होगा कि आपने जो फोटो अप्लाई फॉर्म में लगाया था वही लेके जाइएगा। उसके बाद आपको लेके जाना होगा आपका टेंथ का मार्कशीट। तो टेंथ के सर्टिफिकेट आपको लेके जाने होंगे, ओरिजिनल लेके जाने होंगे, फोटो कॉपी नहीं चलेगा। अगर आपने कुछ एडिशनल सर्टिफिकेट भी लगाया है, जैसे अगर आपने एनसीसी लगाया है या फिर ट्वेल्थ का लगाया है, तो जो भी आपने फॉर्म अप्लाई के टाइम लगाया था उसे लेके जाइएगा। देन उसके बाद आपको लेके जाना होगा करेक्टर सर्टिफिकेट। अब देखिए बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज है कि करेक्टर सर्टिफिकेट कहाँ पर मिलेगा। तो देखिए फ्रेंड करेक्टर सर्टिफिकेट ले जाना आपको कंपलसरी होगा। अगर आपने फॉर्म अप्लाई के टाइम करेक्टर सर्टिफिकेट नहीं लगाया था तो इसमें ले जाना कंपलसरी होगा। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप बनवा लीजिए, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप अपने ग्राम सरपंच के पास जाइए, सिंपल सा ओनली 10 मिनट में बन जाएगा। उन्हें क्या करना होगा, एक सिग्नेचर करना होगा, उनके पास फॉर्मेट तैयार होगा, एक सिग्नेचर करना होगा कि हाँ मैं इन्हें जानता हूँ, इनका कैरेक्टर अच्छा है, इन्होंने ऐसा कुछ भी गलत एक्टिविटी अभी तक हमारे नज़र में नहीं किया है। वहीं पर वो सिग्नेचर कर देंगे, वेरीफाई कर देंगे, आपका सर्टिफिकेट बन जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप जाएंगे तो तुरंत बना के दे देंगे। तो आप जाने से पहले इसे बनवा के लेके जाइएगा, या फिर आपके पास अगर बगल में स्कूल है अपने स्कूल से भी बनवा सकते हैं, प्रिंसिपल के द्वारा ये वेरीफाई होना चाहिए। तो आप करेक्टर सर्टिफिकेट बनवा के लेके जाइएगा, ये कंपलसरी रहेगा।
तो यही डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने होंगे। बेसिक से डॉक्यूमेंट्स हमने आपको बता दिया, character certificate, admit card, tenth का मार्कशीट और आप अपना फोटो आईडी प्रूफ लेके जाइएगा, अर्थात आधार कार्ड लेके जाइएगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने होंगे। बाकी जो भी एडिशनल डॉक्यूमेंट्स आपने लगाया था वो भी लेके जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने आपको सारे डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता दिया, प्रोसेस के बारे में बता दिया। बाकी रिटर्न एग्जाम ज़्यादा हार्ड नहीं होता है, ये सब कुछ करा लिया जाएगा। उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। मेरिट लिस्ट के जरिए आपके ज्वाइनिंग लेटर आपके एड्रेस पर भेज दिया जाएगा, जिस तरीके से आपका एडमिट कार्ड भेजा गया है। बाकी कोई डाउट आए तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, जो भी डाउट आता है टेलीग्राम पर पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।